जब भी हमारे वर्क प्लेस पे excavation किया जाता है तो उस excavation के एज को प्रोटेक्ट करने के लिए, केविन से प्रोटेक्शन के लिए और हमारे वर्कर्स को दबने से प्रोटेक्ट करने के लिए कई तरीके के प्रोटेक्टिव मेजर्स का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि sloping, benching, सोरिंग या फिर सील्डिंग। लेकिन क्या आप जानते हैं कि sloping, benching, सोरिंग और सील्डिंग जो किया जाता है, किस बेसिस पे इनका चुनाव किया जाता है कि इस जगह के लिए ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड कराना है? किसी भी excavation को प्रोटेक्ट करने के लिए आपको ये पहले से जानना जरूरी होता है कि जिस जगह पे आप excavation करने वाले हैं या फिर जहां पे excavation किया गया है वो मिट्टी किस तरीके की है। स्वागत है आपका Fire Safety Academy में और आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Soil Classification. इस वीडियो में हम जानेंगे कि मिट्टी कितने प्रकार की होती है और किस प्रकार की मिट्टी के लिए कौन सा प्रोटेक्टिव मेथड इस्तेमाल किया जाना चाहिए, और साथ ही जानेंगे कि जो Soil को क्लासीफाई किया जाता है वो किस बेसिस पे किया जाता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब वीडियो में सबसे पहले जानेंगे Types of Soil. सबसे पहला होता है टाइप ए, फिर होता है टाइप बी, फिर होता है टाइप सी और लास्ट में होता है स्टेबल रॉक। तो अब वीडियो में टाइप ए Soil के बारे में जानेंगे। Type A soil good cohesive होता है, यानी कि इनके पार्टिकल्स की जो पकड़ होती है आपस में काफ़ी मजबूत होती है। इनकी compressive स्ट्रेंथ हाई होती है जो कि 1.5 टन पर स्क्वायर फुट या फिर उससे ज़्यादा हो सकती है। टाइप ए Soil काफ़ी ज़्यादा स्टेबल होती है। इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा महीन होते हैं। इस तरीके के Soil को आसानी से तोड़ा नहीं जा सकता है, यानी कि जब ये सूखे हुए हैं तो इनको आसानी से तोड़ा या फिर इनके टुकड़े नहीं किए जा सकते हैं। टाइप ए में कौन-कौन से Soil होते हैं, अब इनके कुछ नाम देख लेते हैं। तो पहला होता है clay, दूसरा होता है सिल्टी और सैंडी clay, फिर होता है clay loam and cemented soils. तो अभी आप जो पिक्चर देख रहे हैं ये clay की पिक्चर है। दूसरी पिक्चर में हम clay loam देख रहे हैं। टाइप ए Soil excavation में प्रोटेक्शन के लिए sloping की जा सकती है जिसका एंगल 53 डिग्री होना चाहिए। इसके अलावा benching प्रोटेक्शन मेथड का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अब जानेंगे टाइप बी Soil के बारे में। टाइप बी Soil भी वेरी कोहेसिव होती है, यानी कि इनके पार्टिकल्स की जो पकड़ होती है वो भी मजबूत होती है। इनकी जो compressive स्ट्रेंथ है वो मॉडरेट होती है, जो कि 0.5 से 1.5 टन पर स्क्वायर फुट के बीच में हो सकती है। Type B soil type A soil से कम स्टेबल होती है। इसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो दानेदार होते हैं। इस तरीके के Soil में थोड़ा बहुत clay मिक्स हो सकता है या फिर नहीं हो सकता है। सूखा होने पर इस तरीके का Soil आसानी से बिखर जाता है। अब टाइप बी Soil में कौन-कौन से Soil होते हैं उनके नाम देख लेते हैं। तो पहला है silt, फिर होता है clay loam, फिर होता है silt loam, फिर होता है सैंडी loam, फिर होता है angular gravels similar to crushed rock, यानी कि जो पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं वो भी क्लास बी Soil में आते हैं। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे ये सिल्टी loam है, नेक्स्ट इमेज में ये loam है और नेक्स्ट इमेज में ये एंगुलर ग्रेवल्स है जो कि पत्थर के छोटे-छोटे टुकड़े हैं। टाइप बी Soil को प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए benching या sloping की जा सकती है। टाइप बी Soil को प्रोटेक्शन के लिए sloping करते समय स्लोप का एंगल 45 डिग्री होना चाहिए।
अब जानेंगे टाइप सी Soil के बारे में। टाइप सी Soil सबसे ज़्यादा डेंजरस Soil है। इस तरीके के Soil कोहेसिव होते हैं बट इनकी जो compressive स्ट्रेंथ होती है वो काफ़ी लो होती है। ये 0.5 टन पर स्क्वायर फुट या फिर उससे कम की हो सकती है। पहले के दो टाइप की अपेक्षा टाइप सी की स्टेबिलिटी बहुत ज़्यादा कम होती है। टाइप सी में कौन कौन से Soil होते हैं? तो ग्रेनुलर Soil होता है including gravels, sand and loamy sand, submerge soil, rock, उस तरीके का पत्थर रॉक जो स्टेबल नहीं होता है, टुकड़ों में होता है, या फिर उस तरीके का Soil जिसके थ्रू आसानी से पानी पार हो जाता है, ऐसे soils टाइप सी Soil में आते हैं। कुछ पिक्चर्स देख लेते हैं। तो ये पिक्चर जो है ये sand की है। नेक्स्ट पिक्चर आप देख रहे हैं ग्रेवल्स की, यानी कि जो रॉक के छोटे छोटे टुकड़े हैं। और अगली पिक्चर में हम लोमी sand देख रहे हैं। टाइप सी Soil में sloping करते समय जो स्लोप का एंगल होगा वो 34 डिग्री का होना चाहिए। अगर मिट्टी में वाटर सीपेज जैसी चीज़ देखने को मिलती है तो जो स्लोप का एंगल है वो ज़्यादा बढ़ाया जा सकता है। टाइप सी Soil में प्रोटेक्शन के लिए benching नहीं की जानी चाहिए। टाइप सी Soil में प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने के लिए सोरिंग, सील्डिंग या फिर सीट पाइलिंग की जा सकती है। अब हम लास्ट टाइप पे आते हैं, स्टेबल रॉक। स्टेबल रॉक एक नेचुरल सॉलिड मिनरल होता है जिसको आप 90 डिग्री पे एक्सकेवेट कर सकते हैं और इसके जो एजेज होंगे excavation के वो इंटैक्ट रहेंगे बिना किसी प्रोटेक्शन प्रोवाइड किए। स्टेबल रॉक में रॉक या फिर हिली टेरेंस जैसे एरिया आते हैं। जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि excavation के जो एज हैं वो पूरी 90 डिग्री पे हैं, पर रॉक की पूरी तरीके से स्टेबल होने के कारण यहाँ पे किसी भी तरीके का प्रोटेक्शन प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं है। अब तक हमने वीडियो में जो Soil के टाइप्स देखे हैं, type A, type B, type C और स्टेबल रॉक, ये किस हिसाब से किस तरीके से इनको क्लासीफाई किया जाता है उसके बारे में अब वीडियो में जानने वाले हैं। तो किसी भी वर्क प्लेस पे excavation किए जाने से पहले या excavation के दौरान एक कॉम्पिटेंट पर्सन के द्वारा उस साइट का इंस्पेक्शन किया जाना चाहिए और ये पता लगाया जाना चाहिए कि वहाँ पे जो मिट्टी है वो किस तरीके की है। उसके हिसाब से उस कॉम्पिटेंट पर्सन के द्वारा डिसाइड किया जाएगा कि वहाँ पे कौन सा safety मेजर इस्तेमाल किया जाएगा, जैसे कि sloping, benching, सोरिंग, सील्डिंग या फिर सीट पाइलिंग, किस तरीके का प्रोटेक्टिव मेथड वहाँ पे बेस्ट होगा excavation को प्रोटेक्ट करने के लिए। Soil का टाइप जानने के लिए साइट का इंस्पेक्शन दो तरीके से किया जाता है। पहला जो है विजुअल, दूसरा है मैनुअल। विजुअल यानी कि आप अपनी आंखों से देख के अपनी आंखों से पता लगा सकते हैं कि मिट्टी किस तरीके की है, क्या-क्या उसमें पार्टिकल्स हैं, क्या देखने को मिल रहा है। दूसरा जो है मैनुअल टेस्ट है, जिसमें कई तरीके के टेस्ट शामिल हैं, जैसे कि plasticity, dry strength test, thumb penetration test और पॉकेट पेनेट्रोमीटर टेस्ट। तो इस तरीके के टेस्ट को कंडक्ट करके और डिसाइड किया जाता है कि आपके वर्क प्लेस पे किस टाइप की मिट्टी है और कौन-कौन से प्रोटेक्टिव मेजर्स का इस्तेमाल किया जाना बेस्ट रहेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको लगता है कोई पॉइंट छूट गया है जो कि इस वीडियो में बताना चाहिए था, वो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, बी हैप्पी, जय हिंद।